तो दोस्तों चलिए बात करते हैं USA women versus Zimbabwe women के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा। दोनों टीमों की बात की जाए तो देखो जिम्बाब्वे वुमेन्स की टीम जो है थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है, थोड़ा नहीं, जिम्बाब्वे वुमेन्स की टीम विन करना चाहिए। दोनों के बीच 2021 में एक ओडीआई मुकाबला हुआ था जिसमें एक विकेट से जिम्बाब्वे वुमेन्स की टीम ने विन किया था। टी ट्वेंटी यूएसए की टीम काफ़ी टाइम से नहीं खेल रही, शायद 2020 के ये खेली थी और वो भी दूसरे टीम से खेली थी। तो जिम्बाब्वे वुमेन और यूएसए वुमेन्स के बीच एक ओडीआई हुआ हाल फिलहाल 2021 में, हाल फिलहाल तो नहीं कर सकते, तो वहाँ पर जिम्बाब्वे वुमेन्स नहीं विन किया। लेकिन टी ट्वेंटी में जिम्बाब्वे वुमेन्स का टीम का थोड़ा सा पलड़ा भारी है यूएसए वुमेन्स की तुलना में। तो दोनों टीमों का एनालिसिस करेंगे, बेहतर टीम बनाने का प्रयास करेंगे। लेकिन अगर यदि आप इस मुकाबले को खेल रहे हो तो सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है ना, हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा। इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, बहुत सारे लोग जीएल विन कर भी रहे हैं और मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया भी है। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल देखने में आपको इस प्रकार से लगेगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों जिम्बाब्वे वुमेन्स की बात की जाए तो अपना लास्ट मुकाबला जो है वो नमीबिया वुमेन्स के खिलाफ खेल कर आ रही है और वन साइडेड विन करके आ रही है। अब देखो एस मायर्स ओपन आता है, कई बार देखो इन्हें पीछे ही भेजा जाया जाता है, लेकिन ये जो लास्ट मैच का ये ही होना चाहिए इनका प्रोबेबल प्लेइंग 11। एस मायर्स ओपन आएंगे, इनके अलावा एस मुंगरी की बात किया इनके साथ आएंगे, इनके अलावा के नडलोबू की बात किया ये तीन नंबर पर आएंगे। कई बार के नडलोबू ओपन भी करते हैं, कई बार इनको काफ़ी नीचे भी भेज दिया जाता है, लेकिन हाल फिलहाल जो अभी सीरीज चला के नडलोबू की बात करें ओपन या फिर तीन नंबर पे ही आ रहे हैं। साथ में ये पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, किसी मैच में चार ओवर, किसी मैच में एक ओवर, किसी मैच में तीन ओवर, किसी मैच में गेंदबाजी ही नहीं करता है, तो थोड़ा सा रिस्क तो हो जाता है। एम मुसोंडा की बात करें काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। सबसे अगर देखी जाए इनके बैटिंग के नज़रिए से तो सबसे बढ़िया मुसोंडा ही नजर आएंगे, लेकिन इनका सिलेक्शन देखो काफ़ी ज़्यादा है, होना भी चाहिए, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कैप्टन है, कैप्टन नहीं होना चाहिए, सिर्फ बल्लेबाजी के ऊपर हमें नहीं जाना चाहिए, हालांकि प्लेयर बेहतर है। एम उपा चिकुआ की बात किया काफ़ी बढ़िया, कई बार ये ओपन करते थे, इनसे पहले तीन चार मुकाबले के बाद जो था ये ओपन आया करती थी, अब ये ओपन करना बंद कर दिया, किसी मैच में करते हैं किसी मैच में नहीं, तो थोड़ा सा जो रिस्की लग रहा है ना वो बैटिंग लाइनअप को देखते हुए लग रहा है। जे नेकोमो की बात करें काफ़ी बढ़िया टैलेंटेड ऑलराउंडर है, हालांकि इनका बल्लेबाजी नहीं आता है, बड़े टीम के खिलाफ जब खेलता है तो इनका बल्लेबाजी आता है, गेंदबाजी कमाल के करता है। एन सिबांडा अगर यदि यूएसए वुमेन्स का शुरुआती झटका कोई दे सकता है तो नकोमो के साथ सबसे ज़्यादा बेहतर करता है सिबांडा, कैप्टन वाइस भी आप दे सकते हो।
चिपार एफ चिपारे की बात की खास है नहीं और इनको खेलना भी नहीं चाहिए, लगता है मुझे नहीं खेलेंगे। एम मभोंगा की बात किया, इनका भी रिकॉर्ड ज़्यादा खास नहीं है, नहीं खेलेंगे। पी मरांगे ये भी काफ़ी बढ़िया स्पिन गेंदबाजी करते हैं, तो कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन हो जाएंगे। मूसा हंगवे की बात करें, ये भी ठीक ठाक ऑप्शन है, आप जी एल एस एल दोनों पे ट्राई कर सकते हो। अब बात की जाए दूसरे मुकाबले का, यहाँ पर स्कोर कार्ड तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा था। के नडलोप की बात करें, उस मुकाबले में एक भी ओवर नहीं किया, यहाँ पर दो ओवर किया। एस मायर से एक ओवर कराया गया, लेकिन एस मायर्स पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं। जेना कोमो, एन शिवांडा, पी मरांगे इनके प्रॉपर बॉलर है जो कि एकदम चार ओवर करने की क्षमता रखते हैं। इनके अलावा मूसा हंगवे की बात करें, ठीक ठाक ये स्पिन गेंदबाजी करती है और अगर यदि खेलती है तो ट्राई हम लोग जरूर कर सकते हैं। यूएसए वुमेन्स के खिलाफ ये बेहतर कर सकते हैं और करना भी चाहिए। के नडलोबो की बात करें, यहाँ पर ओपन आ गया, कई बार तीन नंबर पर आता है, कई बार इन्हें नीचे भेजा जाता है, तो बैटिंग लाइनअप में ज़्यादा बदलाव नहीं होगा, तो एक सही सटीक हम लोग टीम क्रिएट कर लेंगे। के नडलोबो यहाँ पर भी ओपन आया, एम उपा चिकवा यहाँ पर ओपन आ गया। अब देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में इनको मैं पिक नहीं करना चाहता क्योंकि ये नीचे आती है, लेकिन जिस तरह से युगांडा के खिलाफ ओपन आ गया, ओपन आएगी तो फिर दिक्कत है। पी मुजाजी की बात की है, ये आपको मिल जाएगी विकेट कीपिंग सेक्शन में, जो कि पिक करना काफ़ी मुश्किल है। वैसे ऑलरेडी यूएसए वुमेन्स की तरफ से भी एक विकेट कीपर बेहतर है, दूसरा एम उपाचिकवा है, तीसरा में पू पी मुजा जी की बात की जाए तो थोड़ा दिक्कत। एस मायर्स को यहाँ पर नीचे भेजा गया, कई मैच में ऊपर ओपन किया, आपको पता है, तो थोड़ा सा वुमेन मैच में ऐसा उलटफेर होता है। जे नकुमो एक विकेट, पी मरांगे एक विकेट, एम मभोंगा की बात किया एक विकेट, मुसहंगवे ने यहाँ पर दो विकेट लेके गजब की गेंदबाजी करें। के नडलोबू यहाँ पर चार ओवर की गेंदबाजी किया। अगर यदि ये चार ओवर की गेंदबाजी करते साथ में ओपन आते तो भैया कैप्टन भास से इनसे बेहतर तो कोई हो नहीं सकता, लेकिन इनकी गेंदबाजी का कन्फर्म नहीं कितना ओवर करेगा। दूसरी बात बल्लेबाजी ओपन या तीन नंबर पे आना चाहिए, हो सकता है नीचे भेज दिया जाए तो दिक्कतें आ जाएगी। यहाँ पर देख के नोडलोबू सिमुंगेरे यहाँ पर आई थी, ये सही है। जेनाकोमो चार विकेटें ले गए, सिमांडा एक विकेटे, इनके अलावा मुसहंगवे ने यहाँ पर दो विकेटें, एल्फिरी को एक विकेट मिला था। तो ये रहा था इनका लास्ट का कि नडलोबो ओपन, लगभग ओपन स्मायर्स को यहाँ पर नीचे भेजा गया, तो थोड़ा सा देखना स्मायर्स ओपन भी किया था। जेनाकोमो यहाँ पर देख सकते हैं पहले बल्लेबाजी कर जिम्बाब्वे में, तो जेनाकोमो भी काफ़ी बढ़िया चॉइस हो सकता है। अब यहाँ पर देखो के नडलोबो को यहाँ पर काफ़ी नीचे भेजा गया, तो ये सब का सामना करना पड़ सकता है। अगर यदि मैं जो समझ कर के नडलोबो ओपन या तीन नंबर पे मानता हूँ और यदि पूरे नीचे आ जाए तो यहाँ पर लॉस भी हो सकता है, थोड़ा सा यहाँ पर आपको ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों इनका देखा जाए यूएसए वुमेन्स के कुछ न्यू प्लेयर है और इन ज़्यादा ये क्रिकेट नहीं खेली। टी ट्वेंटी की बात की जाए तो लास्ट के बहुत 2021 से कोई टी ट्वेंटी मुकाबला ही शायद ये नहीं खेली है। और एक यूएसए अंडर 19 है, वहाँ पर बहुत सारे प्लेयर खेले, उसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन फिर भी दिखा देते हैं इंटरनेशनल का यहाँ पर।
एस श्री हर्षा, इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, हालांकि यहाँ पर फ्लॉप गई। इनके अलावा देखा जाए तो एल रंजीत ओडीआई में टी ट्वेंटी अभी तक ज़्यादा ये खेली नहीं है। इनके तरफ से देखा जाए तो ये रहा यहाँ पर इनके गेंदबाजी में यहाँ पर को डाली की बात करें सबसे बेहतर है जी, को डाली सबसे बढ़िया। You Iftikhar का सिलेक्शन देखो काफ़ी कम है और आपको बल्लेबाजी सेक्शन में गेंदबाजी मिल रही है। इस थंडानी भी ठीक ठाक है। तो इस प्रकार से हम लोग टीम बनाने का प्रयास करेंगे, लेकिन यूएसए वुमेन्स की टीम थोड़ी कमज़ोर है, ये बात भी ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए सीधे कॉम्बिनेशन पे बात करते हैं। इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। जैसे कि अभी चल रहा है फ्री में टी शर्ट कैसे ले, तो उनका अपडेट मैं सारे लोगों को दिया, सारे भाई ने फ्री में टी शर्ट मंगवा लिया, जिन्होंने नहीं मंगवाया वो भी आसानी से मंगवा सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल पर वीडियो पिन होगा। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पर मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं एक टीम जो मैं ऑलरेडी बना के रखा हूँ, क्या बेसिस पे बनाया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर बात की जाए, देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में मैंने श्री हर्षा को ही पिक किया, एम मुपाचिकवा काफ़ी बढ़िया है, आर पी मुजा जी की बात करें ये भी ठीक ठाक है, लेकिन काफ़ी नीचे आ रही, ओपन आएगी तो ज़्यादा बेहतर है। एल रामजीत की बात करें ओडीआई के रिकॉर्ड जबरदस्त है, टी ट्वेंटी में ज़्यादा बेहतर नहीं, फिलहाल के लिए मैं ड्रॉप करके चला हूँ एस मार्च को, यहाँ पर इनके एस मुंगेरी को यहाँ पर पिक किया। अगर यदि मुझे लगे एस मुंगेरी ओपन नहीं आएगी तो यहाँ पर मैं ड्रॉप करके यहाँ पर मैं ले सकता हूँ कि इनको यहाँ पर देख सकते हैं you Iftikhar जो कि गेंदबाजी करता है, लेकिन फिलहाल के लिए मैं इन्हीं के साथ जा रहा हूँ। इनके अलावा के नडलोबू को यहाँ पर पिक किया हूँ, कैप्टन भास के लिए बेस्ट ऑप्शन है, अगर यदि गेंदबाजी करता है तो और भी बेहतर। जेना कुमो भी कैप्टन भास के लिए बेस्ट ऑप्शन है, हालांकि बल्लेबाजी थोड़ा नीचे आती है। आर सिंह की बात की है यूएसए अंडर नाइनटीन में ये ठीक ठाक करती है गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों से अच्छा, लेकिन बल्लेबाजी ज़्यादा बेहतर नहीं कर पाती है। इस पाउल की बात करें स्पिन गेंदबाजी करते काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, ये हो सकता है इनके जगह आप you Iftikhar को भी पिक कर सकते हो, जो कि ये चार ओवर करने की क्षमता रखती है। तो फिलहाल के लिए you Iftikhar को ही ले ले तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इनके अलावा कोई खास ज़्यादा लगा नहीं। पी मरांगे, इनके अलावा जी को डाली की बात करें, दोनों गेंदबाज को तो आपको पिक करना चाहिए, हो सके तो कैप्टन भाज भी दे दो, लेकिन ये दोनों कन्फर्म होना चाहिए सारे लोगों की टीम पे। अब बात आती है तीसरा गेंदबाज खेलेगा कौन, एन सी बंडा खेलना चाहिए, एन सी बंडा को खेलेगा और मैं पिक भी करूँगा। अब जीएल के लिए देखो यहाँ पर कौन कौन से प्लेयर, एल टुसुमा की बात की अगर यदि ये खेलेगी तो काफ़ी बेहतर कर सकती है जिम्बाब्वे वुमेन्स की तरफ से। एल फ्री भी खेलेगी तो ये भी बेहतर कर सकती है क्योंकि स्पिन गेंदबाजी करती है। इस थंडानी यूएसए वुमेन्स की तरफ से थोड़ी सी अनुभवी है, ज़्यादा खास रिकॉर्ड है नहीं। ई वफना की बात क्या आपको याद होगा जब हम लोगों ने नबीबिया शायद या कोई कमज़ोर टीम था उसमें हम लोगों ने कैप्टन भास इनको ट्राई करने के लिए बोला था, पाँच से छः विकेटें ले गए थे और सिलेक्शन काफ़ी कम था, अभी भी सिलेक्शन कम है। अगर यदि खेलेगी तो आपको जरूर ट्राई करना चाहिए, कैप्टन भास भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन फिलहाल के लिए मुझे जो बेहतर लगा मैंने यहाँ पर टीम क्रिएट करके रखा हूँ। यहाँ पर कैप्टन भास की बात किया, देखो जे नाकोमो कैप्टन या फिर के नडलोबू अगर यदि ओवर करता है तो थोड़ा सा दिक्कत है, वैसे ओपन तीन नंबर पे आना चाहिए। तो कैप्टन भास की बात करें तो फिलहाल के लिए हमारा ये है, इस टीम पे जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing eleven पे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।